परिशंकर परसाय की कहानी मुंडन किसी देश की संसत में एक दिन बड़ी हलचल मची हलचल का कारण कोई राजनीतिक समशा नहीं थी बल्कि यह था कि एक मंद्री का अचनक मुंडन हो गया था कल तक उनके सीर पर लंबे गुंगराले बाल थे मगर रात में उनका अचनक मुंडन हो गया सदेशों में कानखुशिष हो रहे थी कि इन्हें क्या हो गया है अटकले लगने लगी किसी ने कहा शायद सीर में जूं हो गयो दूसरी ने कहा शायद देवांग में विचार भरने के लिए में किसी बालों का पर्दा अलग कर दिया हो किसी और ने कहा शायद इनकी परिवार में किसी की मृत हो गई पर वे पहले की तरह प्रसंद लग रहे थे अखीर एक सदेश्य ने पूछा अध्यक्ष महदय क्या में जान सकता हूं कि मानजी मंत्री महदय के कि परिवार में क्या किशी की मृत्ति हो गई हैं मंत्री ने जवाब दिया नहीं सदेशों ने अटकर लगाए कि कहीं उन लोगों ने ही तो मंत्री का मुंदन नहीं कर दिया जिनके खिलाब वे बिल पेंश करने का इरादा कर रहे थे एक सदेश ने पूछा अध्यक्ष तो क्या वे बताएंगे कि उनका मुंदन किस ने कर दिया है मंत्री ने संजीदगी से जवाब दिया मैं नहीं कह सकता कि मेरा मुंदन हुआ या नहीं कई सदेश चिलाए हुआ है सब को दिख रहा है मंत्री ने कहा सब को दिखने से कुछ नहीं होता सरकार को दिखना सरकार इस बात की जहांच करेगी कि मेरा मॉंडन हुआ है या नहीं एक सदशी ने कहा इसकी जहांच अभी हो सकती है मंत्री महोदे अपना हाथ सीर पर फेर कर देख ले मंत्री ने जवाब दिया मैं अपना हाथ सीर पर फेर कर हरगिस नहीं देखूंगा सरकार इस मामले में जंद बाजी नहीं करती मगर मैं वाइदा करता हूं कि मेरी सरकार इस बात की भिष्तरित जांच करावा कर सारत्तित सदन के सामने पेश करेगी सदाशत चल लाए इसकी जांच की क्या जरूरत है सीर आपका है और हाथ भी आपके है अपने ही हाथ को सीर पर फेरने में मंत्री महोदय को क्या आपती है मंत्री बोले मैं सदेशों से समत हूँ कि सीर मेरा है और हाथ भी मेरे है मगर हमारे हाथ परंपराओं और नीतियों से बंदे है मैं अपने सीर पर हाथ फेरने के लिए स्वतंत्र नहीं हूँ सरकार की एक नियमित कारी प्रणाली होती है विरोधी सदिशू के दबा में आकर मैं उस प्रणाली को भंग नहीं कर सकता मैं सदन में इस समझ में एक वक्तव ये दूँगा शाम को मंत्री महोदय ने सदन में वक्तव ये दिया अदक्ष महोदय सदन में ये प्रस्ण उठाया गया है कि मेरा मुंडन हुआ है या नहीं यदि हुआ है तो किशनी किया है ये प्रस्ण बहुत चटिल है और इस परकार सरकार जल्द बाजी में कोई निलने नहीं दे सकती मैं नहीं कह सकता कि मेरा मुंडन हुआ है या नहीं जब तक जाज पूरी न हो जाए, सरकार इस समन में कुछ नहीं कर सकती। हमारे सरकार तीन व्यक्तियों की एक जाज समित्य नियुक्त करती है, जो इस बात की जाज करेगी। जाज समित्य की रिपोर्ट मैं सदन में पेश करूँगा। सदेशनों कहा, यह मामला कुटूप मिनार का नहीं, जो सद्यों जाज के लिए खड़ी रहेगी, यह आपके बालों का मामला है, जो बढ़ते और कड़ते रहते हैं, इसका निरने तुरंत होना चाहिए। मंत्री ने जवाब दिया, कुटूप मिनार से हमारे बालों की तुलना करके उनका अप्मान करने का अधिकार सदेश को नहीं है, जहां तक मूल समशा का समन्द है, सरकार जाज के पहले कुछ नहीं कर सकती, जाज समित्य सालों जाज करती रही, इधर मंत्री के सिर्पत बाल बढ़ते रहे, एक मंत्री ने जाज समिति की रिपर्ट सदन के सामी जाती, जाज समिति का निर्णे था कि मंत्री का मंदन नहीं हुआ था, सत्ताधारी दल के सवागत हर्श्यत्वनी से किया, सदन की दूसरे बाक से सर्म, शर्म की आवाजे उठी, एतराज उठे, या का खयाल हो सकता है मगर पर्मान तो चाहिए आज भी अगर आप पर्मान दे दे तो मैं आपकी बात मान लेता हूं ऐसा करकर उन्होंने अपने गुंगराले बालों पर हाथ फेरा और सदन दूसरे मसले सुन जाने में व्यस्त हो गया कहाने समान